तो भाई बहुत कम बारी ऐसा होता है कि किसी laptop की अंधाधुंध डिमांड हो और बहुत ज्यादा हाइप में वो आ जाता है। और ऐसे ही एक laptop सेल में भी लॉन्च हुआ था Asus ROG Strix G16। और इससे रिलेटेड जो कमेंट सेक्शन में तुमने मुझसे डिमांड करी है ना भैया रिव्यू कर दो, किसी ने नहीं कर रखा है, तो भाई तुमने इतना बोला तो बनता है, laptop वाले भैया नहीं है क्या हम। तो भाई अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है, जो भी सेल गई थी ना BBD और ग्रेट इंडियन फेस्टिवल वाली, उसके अंदर ये 90,000 पे लिस्ट हुआ था और अभी भी 89,990 का चल रहा है। कार्ड ऑफर, बैंक ऑफर वगैरह लगा के 85,000 के आसपास पड़ जाता है। इसके अंदर i5 13 generation processor तो है HX series वाला, साथ में RTX 3050 दे दिया, 6GB VRAM वाला, जो Lenovo Lock वगैरह में भी है, जो हमने रिसेंटली रिव्यू किया था। एंड ये वाला जो laptop है ना 90,000 रुपीज में कई जगह तो बहुत अच्छा है और कई जगह थोड़ी थोड़ी कमियां भी है। एंड इंस्टाग्राम पे इससे रिलेटेड स्टोरी डाली थी और आपसे पूछा था कि भाई कोई सवाल ववाल हो, तो उसके अंदर तुमने बहुत सारे कंपैरिजन मांगे थे जो हमने कवर करे हैं इस वीडियो में। पूरी वीडियो देखना, सारी चीज आपको पता लगेंगी ये laptop कहां स्टैंड करता है, इस प्राइस पॉइंट पे आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, ओवरऑल इसकी performance कैसी है, एंड इसी प्राइस पॉइंट पे या फिर थोड़े से पैसे एक्स्ट्रा डाल के कंपेटिटिव laptop के कंपैरिजन में कैसा है, सारे जवाब आपको इस वीडियो मिल जाएंगे। अभी डब्बा खोलते हैं, strix आ गया बहुत दिन बाद, एकदम लाइट वाला मसाला, बहुत एक्साइटमेंट है। <laughs> तो भाई यहाँ पे हमारे को कुछ इस तरीके का बॉक्स मिल जाता है और भाई strix का डब्बा बदल दिया इन्होंने, यहाँ पे ना ऐसे स्ट्रेट बॉक्स कर दिया इन्होंने। और इस बॉक्स से रिलेटेड एक बड़ी खतरनाक चीज है जो मैं आपको अभी दिखाता हूँ खोल के। इस laptop को ना ऐसे लिटा के ही खोलना है आपको। अगर आपने एक्साइटमेंट में खड़ा करके ऐसे खोल दिया तो आपका 90,000 का नुकसान हो सकता है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर laptop हमारे को कुछ इस तरीके से मिलता है। तो अगर ये स्टैंडिंग पोजीशन में आपने खोला अचानक से और ये laptop यहां से एकदम से गिर जाएगा, तो भैया नुकसान होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। और यहाँ पे इन्होंने मेंशन भी कर रखा है कि इसको खोलना कैसे है, तो एक्साइटमेंट में डब्बा ऐसे ही मत खोल देना, <laughs> दिक्कत हो जाएगी। तो यहाँ पे हमारा सुंदर सा laptop मिल जाएगा और मैं इसको पहले ही खोल चुका हूँ, पैकिंग वगैरह नहीं है इसके ऊपर, टेस्टिंग करनी बनती है, तुम्हारे लिए डब्बा खोलना जरूरी है एक बार। और यहाँ पे शेर बन रखा है फुल खूखार, और इसको यहाँ पे आप उठाओगे तो एक हमारे को 240 वॉट का चार्जर मिल जाएगा और यहाँ पे मिल जाती है हमारे को पावर कॉर्ड। और ये जो पावर कॉर्ड है ना, ये पावर प्लग वाली है, नॉर्मल प्लग नहीं है, तो आपको कन्वर्टर वगैरह लेना पड़ेगा। और इस वाले सेक्शन में हमारे को डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएगी। और भाई ये आ जाता है हमारा सुंदर सा laptop. एंड यहाँ पे ब्रांड ने बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि लास्ट जनरेशन की चेसी में उठा के नया प्रोसेसर और पुराना जीपीयू डाल दिया हो। यहाँ पे जो पूरा laptop है ना हमारा, वो ROG Strix G16 2023 वाला ही है, क्योंकि आप टॉप लिड यहाँ पे देख सकते हो, रिपब्लिक ऑफ गेमर्स का डिजाइन बन रखा है। यहाँ पे ROG का लोगो हमारे को मिल जाएगा जो कि ग्लो नहीं करता, सिर्फ एक प्रिंट है यहाँ पे। और यहाँ पे पीछे हमारे को डुअल टोन में डिजाइन मिल जाएगा, थोड़ा सा यहाँ पे ब्लैक है, बाकी यहाँ पे ग्रे मिल जाएगा। एंड टॉप लिड हमारे को मेटल की मिलती है एंड टॉप लिड फ्लेक्स यहाँ पे ना के बराबर है, बिल्ड क्वालिटी बढ़िया है और यहाँ पे वेट डिस्ट्रीब्यूशन बढ़िया है, एक हाथ से आराम से लिड ओपन हो जाएगी। एंड मैक्सिमम कुछ 9500 डिग्रीज तक ये जाता है, उससे ऊपर नहीं। और भाई इंटीरियर आप देखो कितना प्यारा laptop है, यहाँ पे रिपब्लिक ऑफ गेमर्स लिखा है, बीच में भी ROG की बढ़िया सी ब्रांडिंग हो रखी है एंड यहाँ पे स्क्रीन के नीचे भी ROG Strix लिखा है। बाकी राइट साइड में एयर एग्जॉस्ट वेंट हमारे को मिल जाएगा, लेफ्ट साइड में एयर एग्जॉस्ट वेंट मिल जाता है, पीछे की तरफ एग्जॉस्ट वेंट मिल जाएंगे। एंड ये laptop नीचे की तरफ से भाई बहुत सुंदर है, यहाँ पे इंटेक के वेंट्स आप देख सकते हो, यहाँ पे डेट वगैरह छाप रखी है, इंटेलिजेंट कूलिंग यहाँ पे लिखी है इन्होंने। एंड जो laptop के पीछे से भी जो लुक्स है ना भाई वो है बहुत प्यारी, मतलब फुल एकदम गेमिंग वाला मामला है। ROG Strix है तो भाई सुंदरता भरपूर। और ROG Strix series की सुंदरता से हमें ज्यादा प्यार क्यों है? क्योंकि यहाँ पे RGB के नशे भी हमारे को मिल जाते हैं। यहाँ पे भैया हमारे को मिलती है RGB strip, यहाँ पे लेफ्ट और राइट साइड में कुछ इतनी मिलेगी एंड फ्रंट में पूरी नीचे बेस में है। एंड कीबोर्ड के अंदर भी हमारे को RGB मिलती है। और जब आप इसको टेबल पे रखोगे ना तो इसकी RGB strip की वजह से जो नीचे लाइटिंग सी क्रिएट होती है टेबल के ऊपर, भाई वो बहुत कूल लगती है। और यहाँ पे जो कीबोर्ड की लाइटिंग है, जो RGB strip है, वो आप कस्टमाइज कर सकते हो आर्मरी क्रेट सॉफ्टवेयर में जाके। एंड यहाँ पे हमारे को बेसिक प्रीसेट्स मिल जाएंगे। उसके अलावा ऑरा सिंक का ऑप्शन भी हमारे को मिलता है। ऑरा क्रिएटर ऐप के अंदर अगर आप जाओगे तो यहाँ पे आपको दिखा देगा कि 4 लेयर्स में आप अपने कीबोर्ड को कस्टमाइज कर सकते हो। एंड जो नीचे की RGB strip है ये भी हमारे को 4 जोन में मिल जाएगी। 2 जोन नीचे की तरफ है और एक एक जोन लेफ्ट राइट की तरफ है। फॉर एग्जाम्पल हमारे को नीचे की लेफ्ट साइड वाली स्ट्रिप को कस्टमाइज करना है। यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद सेट एज लेयर पे आप क्लिक करोगे और फॉर एग्जाम्पल हमने स्टैटिक इफेक्ट यहाँ पे डाल दिया और उस स्टैटिक इफेक्ट के अंदर हमने यहाँ पे रेड सेट कर दिया। एंड यहाँ पे जैसे ही सेव एंड अप्लाई करेंगे आप देख सकते हो हमारी लेफ्ट स्ट्रिप रेड हो चुकी है, बाकी सब कुछ बंद हो गया। और उसके हिसाब से आप पूरी कस्टमाइजेशन यहाँ पे कर सकते हो एक एक जोन की, फिर चाहे वो कीबोर्ड को फिर चाहे वो स्ट्रिप का हो। एंड जैसे कि हमारा gaming laptop है तो हेवियर साइड हमारे को मिलेगा, 2.5 kg के आसपास इसका वेट है, तो आपके कंधों पर जोर पड़ेगा। एंड अगर चार्जर को भी इंक्लूड कर देते तो 2.6 kg के आसपास तक इसका वेट हो जाता है। और यहाँ पे इंटरनल में हमारा लैपटॉप पॉलीकार्बोनेट का है। एंड यहाँ पे जो इसका कीबोर्ड फ्लेक्स है वो हमारे को ना के बराबर मिलता है। एंड पीछे से भी लैपटॉप पॉलीकार्बोनेट मिलता है। लेकिन भाई जो बिल्ड क्वालिटी है ना, अच्छा खासा सॉलिड, एकदम ऐसे ऐसे स्टडी टैंक टाइप का लैपटॉप फील होता है। एंड यहाँ पे स्क्रीन वॉबल हमारे को कुछ इतना मिल जाता है, जो कि ऐसे कम भी नहीं है और ज्यादा भी नहीं है, ठीक ठीक सा वॉबल मिलेगा जो कि काम चल जाता है, ज्यादा हिलावट है नहीं। एंड ये वाला जो पार्ट है वीडियो का वो Dehradun और Uttrakhand वाले लोगों के लिए, बाकी लोग टाइम स्टैम्प देख के आगे जा सकते हैं। तो अगर आप Dehradun या Uttrakhand से हो और अगर आप इस टाइप का लैपटॉप ढूंढ रहे हो, गेमिंग वाला या चाहे थिन एंड लाइट चाहिए हो, कन्वर्टेबल चाहिए हो, आप विजिट कर सकते हो लैपटॉप स्टोर Dehradun, जो आपको कैपरी ट्रेड सेंटर मिल जाएगा। यहाँ पे सारी वैरायटी के लैपटॉप्स हैं जिस भी टाइप के आप यूजर हो। एंड यहाँ पे सारे पेमेंट मोड्स भी मिल जाएंगे, लाइक कैश हो गया, क्रेडिट हो गया, EMI तक का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। और जैसे कि फेस्टिव सीजन चल रहा है तो यहाँ पे आपको लैपटॉप्स पे डिस्काउंट वगैरह भी देखने को मिल जाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन में एड्रेस और कॉन्टैक्ट डिटेल्स मैं दे दूंगा, तो जाने से पहले कॉल या व्हाट्सएप कर लेना एंड सही लैपटॉप स्टोर पे विजिट करना कुछ इस टाइप का लैपटॉप बाय करने के लिए। और अब बात कर लेते हैं स्पेसिफिकेशन के बारे में। यहाँ पे मिलता है हमारे को Intel Core i5 13450HX processor, जो हमारा 10 कोर 16 थ्रेड्स वाला प्रोसेसर है। 6 P course मिल जाएंगे, 4 E course मिल जाएंगे। RTX 3050 हमारे को इसके अंदर मिलता है, लेकिन latest वाला 3050 है जो अब 6 GB VRAM के साथ आता है, पहले 4 GB VRAM के साथ आता था। एंड ये मैक्सड आउट 3050 है जिसके अंदर हमारे को 95 वाट की TGP मिल जाएगी, 16 GB RAM मिल जाएगी, DDR5 4800 megahertz clock speed वाली। एंड ये रैम हमारी डुअल चैनल में 2 स्लॉट हमारे को इसके अंदर मिलेंगे जो कि ऑक्यूपाइड है। एंड अगर फ्यूचर में अपग्रेड करनी है तो मैक्सिमम 32 GB तक अपग्रेड आप इसको कर सकते हो। और इस लैपटॉप के अंदर हमारे को 512 GB की Gen 4 SSD मिलती है, जिसकी read and write speed exact Gen 4 जैसी नहीं है, Gen 3 से तो ऊपर है, बट जो SSD लगा रखे है ना वो फुल फ्लेजेड Gen 4 वाली नहीं है। और अगर आप यहाँ पे राइट स्पीड भी देखोगे ना तो वो भी अच्छी नहीं है, 1800 के आसपास ही निकल के आ रही है मैक्सिमम। बाकी ऐसी कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, अपग्रेड ऑप्शन का भी हिसाब किताब है। यहाँ पे 2 SSD के स्लॉट मिलेंगे, एक ऑक्यूपाइड है और एक स्लॉट आपको लेफ्ट साइड में मिल जाएगा जहां पे आप Gen 4 SSD लगा सकते हो। एंड मैक्सिमम अपग्रेड कितनी सपोर्ट करता है वो मेंशन नहीं किया ब्रांड ने, मेरे हिसाब से 2 TB पर स्लॉट तो हो जानी चाहिए, तो टोटल 4 TB SSD आप इसके अंदर अपग्रेड कर सकते हो फ्यूचर में। और वायरलेस कनेक्टिविटी के मामले में Wi-Fi 6E and Bluetooth version 5.3 मिल जाएगा। एंड भाई ASUS ने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया, under 1 लाख वाले gaming laptop के अंदर हमारे को MS Office भी मिलता है लाइफ टाइम के लिए। तो आपको डॉक्यूमेंट्स वाले काम करने हो, स्टूडेंट हो या जो भी है, काम हो जाएगा इसके अंदर आराम से। एंड अब जरा performance पर नजर डाल लेते हैं। सबसे पहले सिनेबेंच R23 के स्कोर्स आप देख सकते हो, अच्छे खासे स्कोर ये निकाल के दे गया 13450 HXS के अंदर। और ये हमारा सिनेबेंच 2024 बेंचमार्क है, इसके नंबर आप वीडियो पॉज करके देख सकते हो। फ्यूचर में जितने हम लैपटॉप्स रिव्यू करेंगे उसके अंदर बेंचमार्क आएगा, कंपैरिजन के लिए काम आ जाएगा आपके। उसके बाद गीकबेंच 6 के benchmarks आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड उसके बाद ये हमारा क्रॉस मार्क का बेंचमार्क। उसके बाद PC mark 10 6300 के आसपास, जो कि अच्छा खासा स्कोर है। एंड यहाँ पे हमने एक और बेंचमार्क भी ऐड किया है, वीरे बेंचमार्क, उसका CPU test हमने किया था, 11,169 स्कोर निकल गया है। ये भी फ्यूचर में अगर आपको कंपैरिजन के लिए कुछ चाहिए तो आप कर सकते हो। एंड ये जितने benchmarks मैंने अभी आपको दिखाई, ये सारे CPU intensive benchmark थे। अगर आपको CPU compare करना है किसी और लैपटॉप से तो ये बेंचमार्क कंपेयर करो। यहाँ पे 3D mark time spy आप देख सकते हो, जिसके अंदर आपको CPU और GPU के डेडिकेटेड स्कोर्स मिल जाएंगे। 5790 GPU score निकल गया, जो कि अच्छा खासा है, और CPU score तो भाई डेफिनेटली बढ़िया है ही। उसके बाद वीरे का GPU benchmark भी गया, पहले कूडा कोर्स के लिए 372 स्कोर निकल गया, उसके बाद RT course के लिए 473 हमारा स्कोर निकल गया। अभी ये मत कहना कि इन नंबरों का हम क्या करें, फ्यूचर में और लैपटॉप्स आएंगे तो ज्यादा डेटा होगा, हमारे लिए भी कंपेरिजन में ईजी होगा। तो जब हम कंपेरिजन वीडियो बनाते हैं, जब लिस्टिकल वीडियो बनाते हैं, उसमें चीजें काम आती है, तुम्हारे भी काम आएंगी। <laughs> और जिसके दिमाग में आ रहा होगा ब्लेंडर बेंचमार्क का है, ब्लेंडर बेंचमार्क चलाया था, वो चला ही नहीं इसके ऊपर, हमारा रिजल्ट निकल के नहीं आ रहा था, उसकी वजह से वो हमने ऐड नहीं किया। अब प्रैक्टिकल ग्राउंड्स में बात कर लेते हैं। ये जो प्रोसेसर है ना, है तो i5 13450HX, but अगर आप इसको डायरेक्टली i7 13700H से कंपेयर करोगे ना तो भाई एज सच कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं मिलता हमारे को। performance के मामले में प्रोसेसर तगड़ा है, आपको मल्टी कोर लेवल के काम करने हैं, आपको वीडियो एडिटिंग करनी है, 4K level video editing करनी है, इस प्रोसेसर पे आप आराम से कर पाओगे। सिंगल पीसी लाइव स्ट्रीमिंग करनी हो कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोडिंग वगैरह आपको करनी है, ऐप डेवलपमेंट आपको करना है तो भी आप इसके ऊपर आराम से कर सकते हो। अगर आप म्यूजिक प्रोडक्शन वाले काम करते हो तो CPU अच्छा खासा पावरफुल है। म्यूजिक प्रोडक्शन में जितने भी सॉफ्टवेयर होते हैं सारे CPU intensive होते हैं और वो इस प्रोसेसर पे आराम से चल जाएंगे, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। एंड उसके बाद बात कर लेते हैं GPU की। GPU भी यहाँ पे अच्छा खासा पावरफुल है, 3D modelling, rendering, architecture सारे काम इसके ऊपर आराम से हो जाएंगे। लाइक आफ्टर इफेक्ट्स वगैरह आपको चलाना हो, ब्लेंडर, इलस्ट्रेटर वगैरह चलाना हो, इन सारे प्रोसेसेस में अच्छा प्रोसेसर भी होना जरूरी है। और इसका जो प्रोसेसर है वो बढ़िया है मल्टी कोर performance के हिसाब से, और साथ में जो GPU है 6GB VRAM के साथ आता है, वॉटेज भी अच्छी है, सारे काम आपके आराम से करवा देगा जिस प्राइस का लैपटॉप है। बाकी अगर आपके प्रोजेक्ट्स बड़े हैं, आपको गेम डेवलपमेंट लेवल पे जाना है तो मैं कहूंगा आप 4050 या 4060 के ले जाओ, वो ज्यादा अच्छे से टास्क हैंडल कर पाएगा और फ्यूचर प्रूफ भी होगा। एंड बहुत सारे लोगों के माइंड में डाउट है कि जो ये वाला 3050 है 6GB वाला, ये 3050 या 3050 Ti 4GB से कितना बेटर है। तो यहाँ पे सिंपल भाषा में अगर आपको बताऊं, 3D mark time spy का अगर आप स्कोर कंपेयर करोगे ना, लाइक 95 what वाला 3050 4GB है, उसका स्कोर 5249 आपके सामने है। वहीं पे इस लैपटॉप का स्कोर 5790 है। तो भाई जितना ज्यादा स्कोर है वो बेटर परफॉर्म करेगा। एंड 400-500 पॉइंट्स का डिफरेंस है 3D mark time spy में, तो अच्छा खासा performance का गैप है। लाइक गेमिंग के अंदर भी, प्रोडक्टिविटी के अंदर भी ये वाला 3050 ज्यादा बेटर परफॉर्म करेगा ड्यू टू मोर VRAM। और इस वाले 3050 को 3060 से कंपेयर करने की गलती बिल्कुल मत करना, क्योंकि जो 3060 है वो 140 वॉट तक जा सकता है मैक्स आउट, ये मैक्सिमम 95 what तक ही जा सकता है। एंड इसको अगर हम साइड बाय साइड कंपेयर करते हैं ना 3060 140 वॉट से, तो यहाँ पे हमारे को 9299 स्कोर मिल रहा है 3060 के अंदर। तो भाई 3060 6GB वाला भले ही हो, लेकिन इस वाले 3050 से बेटर परफॉर्म करेगा। बट 3060 आएगा ही पुराने जनरेशन वाले CPUs के साथ, वहां पे CPU power भी डाउन हो जाएगी, DDR4 RAM भी हो जाएगी, तो performance में बहुत सारे फैक्टर्स वेरी करते हैं। हम लैपटॉप्स के अंदर इतनी ज्यादा कस्टमाइजेशन नहीं कर सकते, तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई चीज आपको सेक्रीफाइस करनी पड़ेगी। एंड भाई gaming laptop हमारा गेमिंग performance के लिए आप वेट कर रहे होंगे, तो देखो कैसा परफॉर्म करता है गेमिंग में, फिर लैपटॉप की आगे बात करते हैं। तो भाई स्टार्ट करते हैं सबसे पहले काउंटर स्ट्राइक 2 से। यहाँ पे जो रेजोल्यूशन है वो 1200p है, जो laptop का नेटिव रेजोल्यूशन है। और यहाँ पे सेटिंग्स को रखा है मैंने वेरी हाई पे, एंड वेरी हाई सेटिंग्स पे आराम से हमारे को 100 प्लस 100, 120, 130 FPS के आसपास मिल रहा है। 100 एवरेज आप मान के चल सकते हो। और अब भाई CS2 हमारा पूरा का पूरा जीपीयू इंटेंसिव गेम हो चुका है। आप देख सकते हो 5.7 GB के आसपास VRAM consume हो रही है, 80 प्लस what तक पावर ड्रॉ कर रहा है जीपीयू, एंड यहाँ पे सीपीयू भी अच्छी खासी पावर ड्रॉ कर रहा है, यानी कि सीपीयू जीपीयू बढ़िया यूज हो रहा है। और बाकी अगर आपको इससे ज्यादा FPS चाहिए तो आप इससे कम सेटिंग्स पे खेल सकते हो, मैंने आपको मैक्सिमम दिखा दिया। उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं वैलोरेंट। यहाँ पे रेजोल्यूशन वही नेटिव है अपना, और हाई सेटिंग्स पे कर रहे हैं टेस्ट। और इसके प्रोसेसर के हिसाब से जितनी मुझे उम्मीद थी लाइक 350 टू 400 FPS के आसपास मुझे उम्मीद थी, और उतने ही मिले भी इसके अंदर। और भाई यहाँ पे एक चीज मैं कहूंगा, यहाँ पे थर्मल्स अच्छे हैं laptop के, लाइक 65 टू 70 what तक ये पावर ड्रॉ कर रहा है, उसके बावजूद भी under 80 डिग्रीज टेम्परेचर है यहाँ पे। लेकिन एक चीज का भी ध्यान रखना, हमारा जो रूम टेम्परेचर है वो 23-24 डिग्रीज के आसपास है, क्योंकि अभी हमारे शहर में थोड़ा बहुत ठंडा होना शुरू हो चुका है और ये मैक्सिमम हम कर सकते थे टेम्परेचर, इससे ज्यादा हो नहीं पाया। उसके बाद टेस्ट कर रहे हैं फार क्राई 6, और यहाँ पे सेटिंग्स को रखा हमने अल्ट्रा पे, और कोई भी यहाँ पे अपस्केलिंग मेथड हमने यूज नहीं करा। और फार क्राई 6 में बढ़िया हमारे को 65 टू 70 FPS मिल रहा है, जो कि काफी अच्छे हैं। और बाकी सारे स्टैट्स आपके सामने है ऊपर। Then we are testing GTA 5। यहाँ पे सेटिंग्स को रखा हमने वेरी हाई पे, एंड भाई वेरी हाई सेटिंग्स पे आराम से 120 130 प्लस FPS मिल रहे हैं, जो कि अच्छे खासे प्लेबल है। और बाकी सारे स्टैट्स आप देख सकते हो। यहाँ पे रूम टेम्परेचर 24 डिग्रीज के आसपास है, और सीपीयू टेम्परेचर अभी भी under 80 के आसपास है, और जीपीयू टेम्परेचर भी हमारे under 80 है, which is good. उसके बाद गॉड ऑफ वॉर, यहाँ पे हमने सेटिंग्स को रखा था अल्ट्रा पे, एंड लेफ्ट साइड में DLSS को ऑफ रखा, राइट साइड में रखा क्वालिटी पे। और यहाँ पे DLSS of और ऑन पे ज्यादा performance पे फर्क नहीं है, और अल्ट्रा सेटिंग्स पे ठीक ठाक 40 टू 50 एवरेज FPS के आसपास हमारे को मिल रहे थे, जो कि अच्छे खासे प्लेबल होते हैं। इससे ज्यादा FPS चाहिए तो भाई वही सेटिंग्स डाउन कर लेना थोड़ी सी। Then we are testing RDR 2। यहाँ पे इसको हम टेस्ट कर रहे हैं फेवर क्वालिटी, यानी कि अल्ट्रा प्रीसेट, लेफ्ट में DLSS of, right में क्वालिटी पे। एंड इसके अंदर भी DLSS of और ऑन पे मेरे को ज्यादा फर्क मेरे को मिला नहीं, वही 45 टू 50 एवरेज FPS हमारे को मिल रहे थे। एंड बाकी laptop थर्मल्स के मामले में बढ़िया है, और performance भी 3050 6GB के हिसाब से ठीक ठाक निकाल के दे रहा है। उसके बाद लास्ट ऑफ अस, यहाँ पे अपने सेटिंग्स को रखा था मीडियम पे, और DLSS का सिनेरियो सेम रखा था। एंड मीडियम सेटिंग्स पे हमारे को आराम से 40 50 60 FPS के आसपास मिल रहे थे अलग अलग सिनेरियो में DLSS के, जो कि अच्छे खासे प्लेबल होते हैं। उसके बाद call of duty Warzone 2.0 graphics preset को रखा था यहाँ पे एक्सट्रीम पे, और बाकी DLSS का सिनेरियो सेम ही रखा है लेफ्ट राइट में। और यहाँ पे भी हमारे को प्लेबल FPS मिल रहे हैं लाइक 70 टू 100 के आसपास दोनों सिनेरियो में। और कॉल ऑफ ड्यूटी में भी ना हैलोवीन वाला मोड आ रहा है, इसलिए थोड़ा मैप के अंदर अंधेरा अंधेरा सा हो गया, पता नहीं क्यों। उसके बाद तुम्हारे डिमांड पे फिर से फोर्जा होराइजन हमने कर दिया ऐड। यहाँ पे DLSS हमारे को मिल जाता है, जो हमने रखा है ऑफ, और राइट साइड में रखा है क्वालिटी पे। और यहाँ पे ग्राफिक्स प्रीसेट को रखा है हमने अल्ट्रा पे, जिसके अंदर हमारी रे ट्रेसिंग हाई हो जाती है, नीचे आप देख सकते हो। और यहाँ पे भी DLSS on off में ज्यादा कोई FPS का फर्क आया नहीं, लेकिन FPS हमारे को बढ़िया मिल रहा है। मेरे को इस 3050 से इतनी उम्मीद थी, जिसके दिमाग में आ रहा हो ना ये 3060 जैसी या 4050 जैसी performance दे देगा, वो आप यहाँ पे देख सकते हो कि वैसा कुछ नहीं है जीपीयू के अंदर। ये 6GB VRAM के साथ आता है, बट performance gaming में डिसेंट लेके आता है। उसके बाद हमारा साइबरपंक सेटिंग्स को रखा है हमने अल्ट्रा पे, और यहाँ पे DLSS 2 ही मिलेगा, ऑब्वियसली 4000 सीरीज का कार्ड नहीं है। लेफ्ट साइड में ऑफ है, राइट साइड में क्वालिटी। और शुरू में हमने रे ट्रेसिंग को ऑफ रखा था, एंड यहाँ पे हमारे को अच्छे खासे प्लेबल FPS मिल रहे थे 40-50 रॉ performance में, 50 प्लस DLSS में, जो कि ठीक ठाक है।
उसके बाद सेम सेटिंग्स रखी, लेकिन रे ट्रेसिंग को भी मैंने इस बार अल्ट्रा पे कर दिया था, जबकि मुझे पता था लैपटॉप झेल नहीं पाएगा। और ऑब्वियसली आप देख सकते हो यहाँ पे 1820 FPS मिल रहा है रॉ performance में रे ट्रेसिंग अल्ट्रा पे, जो कि प्लेबल नहीं है। और यहाँ पे DLSS 2 लगाने के बाद हमारे को 30 के आसपास FPS मिल रहा है, जो कि ये भी प्लेबल नहीं होते। यहीं पे 4000 सीरीज का 4050 होता तो वो क्या बढ़िया performance देता, वो आपको पता ही है, आपने इतने सारे रिव्यूज देख ही रखे हमारे चैनल पे। Then we are testing Hogwarts Legacy. यहाँ पे हमने सेटिंग्स को रखा है अल्ट्रा पे, DLSS का सिनेरियो सेम रखा है लेफ्ट राइट में। और यहाँ पे आप देख सकते हो अच्छे खासे हमारे को फ्रेम मिल रहे हैं, लाइक 60 to 70 frames मिल रहे हैं DLSS लगा के। रॉ performance में थोड़े नॉन प्लेबल से फ्रेम है, बट यस चाहो तो आप सेटिंग्स थोड़ी सी गिरा के इससे ज्यादा फ्रेम रेट भी निकाल सकते हो। Then Spiderman Miles Morales, यहाँ पे हमने सेटिंग्स को रखा वेरी हाई पे और DLSS का सिनेरियो सेम है। रे ट्रेसिंग अभी हमने ऑन नहीं रखी और रे ट्रेसिंग के बिना हमारे को सेम FPS मिल रहे हैं दोनों सिनेरियोज में। DLSS 2 3000 series पे इतना सही से काम करता नहीं है, ज्यादा डिफरेंस आता नहीं है। उसके बाद सेटिंग सेम रखी थी और रे ट्रेसिंग को हाई पे करने के बाद हमारे को DLSS का थोड़ा बेनिफिट मिला, लाइक यहाँ पे 40 FPS raw performance में, बट 48 to 50 FPS हमारे को DLSS लगाने के बाद मिल रहा है, जो कि अच्छे खासे प्लेबल होता है। एंड ओवरऑल अगर इस लैपटॉप का कंक्लूड करूं तो अगर आपको 60+ FPS वाली AAA title वाली गेमिंग करनी है तो यहाँ पे डिसेंट performance दे देगा और फ्यूचर में जो AAA titles आएंगे वो भी आप आराम से medium to high sometimes ultra settings पे खेल पाओगे। और जैसे कि हमारा ROG Strix series का लैपटॉप है, यहाँ पे फुल साइज का कीबोर्ड नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा वो तो Asus वाले जाने। यहाँ पे हमारे को 10 कीलेस कीबोर्ड मिल जाता है, 4 जोन RGB के साथ आता है, जिसकी RGB आप आर्मरी क्रेट सॉफ्टवेयर में जाके कस्टमाइज कर सकते हो। एंड ऊपर हमारे को डेडिकेटेड हॉट कीज मिल जाएंगी, जैसे वॉल्यूम अप डाउन की है, म्यूट अनम्यूट की है, यहाँ पे performance मोड के लिए और आर्मरी क्रेट के लिए। और ये वाली जो कीज है ना, ये हमारी मैक्रो कीज भी है। ऊपर आप देख सकते हो M1 M2 M3 M4 M5 लिखा है, इनको भी आप कस्टमाइज कर सकते हो आर्मरी क्रेट सॉफ्टवेयर में जाके। कोई भी एक्शन आपको देना हो, जैसे मैक्रो कस्टमाइज होती है, वो इसके ऊपर आप कर पाओगे। एंड भाई कीबोर्ड की टाइपिंग फील बढ़िया है, मतलब ROG series का लैपटॉप है, इनका कीबोर्ड देखने में बढ़िया लगता है और टाइपिंग फील भी बढ़िया होती है। एंड अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो QWER और ASDF के ऊपर हमारे को थोड़ा ट्रांसपेरेंट टाइप का डिजाइन मिल जाएगा, की थोड़ी ऐसे गेमिंग वाली लुक है। एंड सिमिलर ट्रांसपेरेंट या कह लो ट्रांसल्यूसेंट टाइप का डिजाइन हमारे को स्पेस बार पे मिल जाता है, जो भाई बढ़िया कूल लुक देता है इसके ऊपर। और भाई ट्रैक पैड, यहाँ पे हमारे को अच्छा खासा बड़ा साइज का ट्रैक पैड मिल जाता है, मल्टी जेस्चर को सपोर्ट करता है, स्मूथ है चलाने में। एंड ट्रैक पैड का साइज जैसे कि बड़ा है तो यूज करने में ऐसी कोई दिक्कत भी नहीं होती। और ये ट्रैक पैड हमारा फुली क्लिकेबल वाला भी है। और यहाँ पे लैपटॉप में पोर्ट्स के मामले में भी नो डिसअपॉइंटमेंट। राइट साइड में हमारे को दो USB 3.2 Gen 2 type A port मिल जाएंगे, बाकी सारे पोर्ट्स लेफ्ट साइड में। सबसे पहले पावर इनपुट का पोर्ट मिलेगा, RJ45 LAN port है, HDMI 2.1 का पोर्ट मिलता है और एक यहाँ पे टाइप C port मिलेगा जो हमारा Thunderbolt 4 port है, यानी कि आप डिस्प्ले आउटपुट ले सकते हो। DP 1.4 को सपोर्ट करता है। इस वाले टाइप C port पे कोई भी PD का सपोर्ट नहीं है, लेकिन जो दूसरा टाइप C port है वो हमारे को USB 3.2 Gen 2 वाला मिलता है, इससे भी आप डिस्प्ले आउटपुट ले पाओगे। डिस्प्ले पोर्ट 1.4 का सपोर्ट करता है, लेकिन साथ में 100 वॉट की पावर डिलीवरी भी सपोर्ट करता है। तो अगर आप इसकी भारी भरकम ब्रिक अपने साथ कैरी नहीं करना चाहते, एक PD charger ले लो 100 वॉट वाला, लैपटॉप उसी से चार्ज करो एंड ठीक ठाक performance मिल जाती है उस चार्जर से। और यहाँ पे आखिरी में हमारे को हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो मिल जाएगा। और जैसे कि ROG Strix का 2023 वाला मॉडल है तो यहाँ पे मक्स स्विच हमारे को मिलेगा, GPU mode करके ऑप्शन मिल जाता है आर्मरी क्रेट सॉफ्टवेयर में, जिसके अंदर आपको ultimate, standard, eco mode and optimise मिल जाएगा। ये डिफरेंट डिफरेंट GPU mode आपके GPU की performance को सेट करते हैं। लाइक अगर आप अल्टीमेट पे कर दोगे तो जो आपकी इंटरनल डिस्प्ले का आउटपुट है वो आपको RTX 3050 से मिलेगा। बाकी मोड्स पे iGPU पे शिफ्ट हो जाती है एंड बाकी मोड्स पे बैटरी बैकअप पे फर्क पड़ता है। अल्टीमेट पे आपको कम बैटरी बैकअप मिलेगा एंड उससे नीचे अगर आप स्टैंडर्ड या इको मोड पे जाते हो तो आपको ज्यादा बैटरी बैकअप मिलेगा एज कंपेयर टू अल्टीमेट। और यहाँ पे डिस्प्ले आउटपुट की बात चल रही है तो यहाँ पे जो इसका टाइप सी पोर्ट है और जो HDMI है उससे RTX 3050 से आउटपुट मिलेगा, लेकिन जो Thunderbolt 4 port है ना उससे आपको iGPU से आउटपुट मिलेगा, जो मेरे को बढ़िया लगा। और जब ये laptop लॉन्च हुआ था ना मुझे लग रहा था इसकी प्राइसिंग थोड़ी हायर साइड है अकॉर्डिंग टू GPU, लेकिन भाई हायर प्राइसिंग को जस्टिफाई करती है इसकी डिस्प्ले। यहाँ पे हमारे को डिस्प्ले तगड़ी मिलती है, 16 इंचेस की फुल HD plus display मिलती है जिसका रेजोल्यूशन 1920x1200 है, यानी कि WUXGA display है। 165 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट हमारे को मिल जाएगा, 7 मिलीसेकंड का रिस्पॉन्स टाइम है, IPS level panel हमारे को मिलता है, एंटी ग्लेयर डिस्प्ले यानी कि कोई रिफ्लेक्शन वगैरह का सीन नहीं है। एंड ये जो डिस्प्ले है एनवीडिया G-Sync को भी सपोर्ट करती है, यानी कि गेमिंग के टाइम पे कोई टीयरिंग वगैरह का आपको ऐसा इशू नहीं होगा, चाहे VSync आप ऑफ भी रखते हो। उसके अलावा यहाँ पे डॉल्बी विजन HDR का भी सपोर्ट मिलता है, तो OTT पे अगर आप डॉल्बी विजन वाला कंटेंट देखोगे या HDR वाला कंटेंट देखोगे तो आपको वहां पे ठीक एक्सपीरियंस मिलेगा। अब मैं ठीक क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि इस laptop की जो ब्राइटनेस है ना वो पीक ब्राइटनेस 300 निट्स के आसपास निकल के आ रही है, to be specific 295 nits. And HDR या डॉल्बी विजन के मजे लेने के लिए ना 400 या 500 निट्स की ब्राइटनेस मिनिमम चाहिए अच्छा कंटेंट अगर आप देखना चाहते हो। लेकिन अगर दूसरे laptop से कंपेयर करो ना सेम प्राइस पॉइंट पे, तो भाई डॉल्बी विजन या HDR का सपोर्ट नहीं मिलता। दूसरे laptop से ऑब्वियसली इसमें बेटर कंटेंट आपको दिखाई देगा। और कंटेंट बेटर क्यों दिखाई देगा, क्योंकि कलर गैमेट अच्छा है। यहाँ पे हमारे को 71% NTSC मिलती है which is equals to 99% sRGB और 75% Adobe RGB मिलेगी एंड 78% P3 मिलती है, यानी कि इसकी डिस्प्ले कलर एक्यूरेट है। आपको वीडियो एडिटिंग करनी है, फोटो एडिटिंग करनी है, उसके अंदर कलर ग्रेडिंग करनी है, तो भाई इसके डिस्प्ले पे आप आराम से कर पाओगे। कंटेंट वगैरह देखते हो डिस्प्ले अच्छी दिखाई देती है, कलर्स वगैरह अच्छे दिखाई देते हैं, कंट्रास्ट भी अच्छा है। ओवरऑल जो डिस्प्ले का एक्सपीरियंस है, जिस प्राइस का ये laptop है 90,000 वाला, उसके अंदर asus कभी ऐसी डिस्प्ले देता ही नहीं था अपने gaming laptop में। पहली बार ऐसा हुआ है कि asus ने एक अच्छी डिस्प्ले दी है। हमारे बार बार वीडियोस में बोलने से लगता है उनके ऊपर पड़ा है कुछ, हाँ भाई बढ़िया डिस्प्ले डालो यार वरना दिक्कत हो जाएगी।
और ये कुछ ऐसा इसका वेबकैम टेस्ट है, माइक भी laptop का यूजर है, कुछ ऐसी क्वालिटी आपको मिल जाएगी। नॉर्मल जैसी लाइटिंग हम वीडियो के टाइम पे करते हैं वो है मेरे सामने, एंड अच्छी खासी लाइट कंट्रोल ही कर रहा है। 720p वाला वेबकैम है। और माइक की क्वालिटी कैसी लगी मेरे को कमेंट में बता देना, बताना जरूर, थोड़ा एल्गोरिदम का सपोर्ट चाहिए भाई को।
यहाँ पे जो स्पीकर्स हैं 2-2 वॉट के दो स्पीकर मिलेंगे, डाउन फायरिंग वाले स्पीकर है, ज्यादा लाउड नहीं है स्पीकर, एवरेज नहीं कहूंगा, अबव एवरेज वाले हैं, क्लियर है साउंड, थोड़ा सा थंब भी फील होता है एंड सेपरेशन वगैरह भी अच्छा है। ओवरऑल स्पीकर प्राइस पॉइंट के हिसाब से बढ़िया है। और एक और मेन चीज, डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ ही आता है laptop, तो डॉल्बी वाली कोई भी एक्सटर्नल डिवाइस आप इससे कनेक्ट करोगे, फिर चाहे वो हेडफोन हो गया या फिर कोई स्पीकर हो गया, आपको प्रॉपर डॉल्बी वाला मजा मिलेगा जो आप एक्चुअल लेना चाहते हो किसी भी OTT या किसी भी कंटेंट के थ्रू। और एक जगह मैं इस laptop से डिसअपॉइंट हुआ, यूजुअली ROG series में और टफ सीरीज में 90 what our battery मिलती है, इसके अंदर हमारे को 64 what our की बैटरी मिल जाएगी, जो 3 घंटे से लेके 4 घंटे का बैकअप दे देगी नॉर्मल यूसेज पे। लाइक स्क्रीन ब्राइटनेस थोड़ी कम कर लो, कीबोर्ड वगैरह की RGB या स्ट्रिप की RGB बंद करके बेसिक टास्क आप करोगे, मल्टीटास्किंग करोगे, उसके अंदर आपको इतना बैकअप मिलेगा। थोड़ी सी एक्सट्रीम यूसेज आपकी होगी तो बैकअप कम हो सकता है। और बढ़िया बैटरी बैकअप निकालने के लिए GPU mode में जाके इको मोड आप लगा लेना, जिसके अंदर आपका iGPU से आउटपुट मिलेगा और काफी हद तक आपकी बैटरी सेव हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल बैटरी पे आपको कोई मूवी देखनी हो, नॉर्मल डॉक्यूमेंट वाला काम करना हो, इको मोड पे आपका GPU बिल्कुल बंद हो जाता है और CPU पे ही laptop चल रहा होता है, तो ज्यादा बैटरी बैकअप मिलता है। तो भाई ये तो होगी laptop की पूरी बातचीत।
अब जरा कंपैरिजन कर लेते हैं, क्योंकि 90,000 से लेके 1 लाख ये 10,000 के डिफरेंस में दुनिया भर के laptop है। और तुमने जो भरा है ना इंस्टाग्राम की भैया ये ले ये ले, ये बेटर है वो बेटर है वो बेटर है, तुम्हारी बात भी सही है यार, इतने महंगे laptop में पैसे डालने हैं तो एकदम सही चीज पता होनी चाहिए ना कि हमारे लिए क्या सही है या क्या गलत है। तो यहाँ पे सारी चीजें क्लियर कर देते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Lenovo Lock से। Lenovo Lock का एक वेरिएंट है Ryzen 7 के साथ 3050 वाला, सेम GPU जो इसी के अंदर है, जो भी रिसेंटली हमने रिव्यू किया था, उसका प्राइस 85 से लेकर 88,000 के आसपास चलता रहता है, जो कि इसी laptop के आसपास है। तो भाई आपको अगर सीधा सीधा बताऊं, जो इसका प्रोसेसर है ना वो 7840HS के बिल्कुल आसपास खड़ा होता है, लेकिन इस वाले Lenovo Lock के भाई टेम्परेचर्स बिल्कुल अच्छे नहीं थे, बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर जा रहे थे। पहले मुझे लगा था मेरी यूनिट खराब है, फिर मैंने उसी वीडियो कमेंट सेक्शन में देखा कि भाई किसी के भी टेम्परेचर अच्छे नहीं थे। तो मैं कहूंगा आप ROG Strix के लिए जाओ इसके कंपैरिजन में, क्योंकि डिस्प्ले बेटर मिल जाएगी, बैटरी बेटर मिल जाएगी, पोर्ट्स बेटर मिल जाएंगे। ओवरऑल लुक एंड डिजाइन को अगर आप देखोगे तो उसके अंदर तो भाई डेफिनेटली strix तो विनर है ही, मतलब सारे laptop से विनर है अगर हम gaming laptop के हिसाब से देखते हैं। फिर उसके बाद एक और Lenovo Lock आता है RTX 4050 के साथ i7 13620H processor के साथ। एंड सबसे पहले अगर यहाँ पे प्रोसेसर को कंपेयर करते हैं तो 13450HX ज्यादा बेटर परफॉर्म करेगा 13620H से, भले वो i7 भी क्यों ना हो। और यहाँ पे अगर GPU की बात करते हैं तो RTX 4050 95 वाट मिलता है, जो इस वाले 3050 से ज्यादा बेटर परफॉर्म करेगा, क्योंकि ये पुरानी जनरेशन का है, वो नई जनरेशन का है, DLSS 3 का सपोर्ट मिलता है, टेक्निकल स्पेसिफिकेशन में भी वो बेटर है। उसके अलावा बिल्ड हो गए, लुक्स हो गए, डिस्प्ले होगी, बैटरी होगी, उसके अंदर ROG Strix obviously better है। तो अगर आपका ज्यादा फोकस प्रोडक्टिव टास्क के ऊपर है तो आप strix के लिए भी जा सकते हो, इसके अंदर प्रोडक्टिविटी में कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि ओवरऑल performance आपने देख ली, बेंचमार्क के नंबर आपने देख लिए। अगर laptop डेडिकेटेडली गेमिंग के लिए लेना है, अच्छा GPU चाहिए, तो आप Lenovo Lock के लिए जा सकते हो, बाकी सारी चीजों को इग्नोर करके, क्योंकि उसके अंदर GPU आपको बेटर मिलेगा। उसके बाद एक Asus TUF laptop भी आता है जो 1 लाख के आसपास चलता रहता है। अब इस वाले laptop से 10,000 ऊपर है, तो 10,000 ऊपर डाल के Ryzen 7 7735HS processor मिल जाएगा। प्रोसेसर के मामले में ये laptop हो चाहे टफ हो, दोनों की performance हमारे को लगभग सेम मिलेगी। उसके बाद आता है मेनली हमारा GPU, उसके अंदर RTX 4050 140 वाट वाला है, जो डेफिनेटली इससे बेटर है, गेमिंग के मामले में भी, प्रोडक्टिविटी के मामले में भी अच्छा परफॉर्म करेगा। Then बात आती है डिस्प्ले की, तो टफ की और इसके डिस्प्ले में ज्यादा स्पेक्स में डिफरेंस नहीं है। टफ के अंदर 250 निट्स की ब्राइटनेस है, इसके अंदर 300 निट्स है, 19-20 का फर्क महसूस होता है अगर आप अलग अलग चलाओगे, साइड बाय साइड में पता लग जाता है। उस laptop का भी रिव्यू है चैनल पे, इसका आपने देख लिया, बाकी सारी चीजें कंपेयर कर लेना। उसके अंदर अगर आप 10,000 ज्यादा डाल रहे हो ना तो वो वैल्यू फॉर मनी है, मतलब वो जैसी चीजें ऑफर करता है। और एक laptop से लोग बार बार कंपेरिजन मांग रहे थे नाइट्रो we के साथ। वैसे इस laptop का नाइट्रो we के साथ दूर दूर तक कंपेरिजन नहीं है, क्योंकि बिल्ड क्वालिटी के मामले में नाइट्रो we बिल्कुल Acer Aspire जैसा है, इसकी बिल्ड क्वालिटी तगड़ी है। लुक्स के मामले में तो भाई क्या ही कहने, strix की तो भाई तगड़ी लुक्स मिलते हैं gaming laptop वाली। और जो नाइट्रो we laptop है ना वो थिन सीरीज का gaming laptop है, under 2 kg wait है, थर्मल्स भी उसके डिसेंट साइड है, performance भी वो डिसेंट देता है। लोगों के मेनली माइंड में डाउट है कि इसका 3050 6GB और उसका 4050 6GB जो कि 75 वॉट वाला है, इससे बेटर परफॉर्म करेगा। तो भाई यस, इससे बेटर परफॉर्म करेगा, इससे ज्यादा FPS आपको मिलेंगे, क्योंकि 3D Mark Times Spy का GPU score आप कंपेयर करो 4050 75 वॉट वाले का ज्यादा है इसके कंपैरिजन में, तो आपको प्रोडक्टिविटी में ज्यादा डिफरेंस भले ही ना पता चले, बट गेमिंग के अंदर डिफरेंस पता चलेगा। और उसके अंदर DLSS 3 का भी सपोर्ट है जो फ्यूचर में काफी गेम्स के अंदर आएगा। गेमिंग के पर्सपेक्टिव से अगर आप कंपेयर करोगे तो हो सकता है कहीं जगह वो बेटर परफॉर्म कर जाए, लेकिन उसके अलावा बिल्ड हो गई, लुक्स हो गई, डिस्प्ले हो गई, पोर्ट्स हो गए, सबके मामले में ROG Strix G16 better है। इसलिए उस laptop से काफी महंगा भी है, क्योंकि इसका प्रोसेसर भी HX series का है और इसका प्रोसेसर बहुत ज्यादा पावरफुल है नाइट्रो we के प्रोसेसर से। वो 73,000 का laptop है, ये 90,000 का laptop है। तो भाई सारी चीजों में उससे बेटर है, सिर्फ एक जीपीयू को छोड़ के। अगर इस laptop में 40-50 लग जाता तो फिर बाकी चीजों में कॉस्ट कटिंग हो जाती, जैसे उसके अंदर हुई है। जैसे एसर एस्पायर जैसी चेसी मिलती है, थिन सीरीज का gaming laptop है तो जल्दी गर्म भी हो जाता है वो। एंड भाई सवाल of the year, Acer Predator Neo के कंपैरिजन में laptop कैसा है? क्योंकि एसर प्रीडेटर नियो में i5 13500HX वाला processor with RTX 4050, 140 watt, DDR5 RAM, display भी उसके अंदर अच्छी मिल जाती है। एंड वो वाला laptop हमारे को सेल में 90,000 के आसपास मिला था, और जिनकी किस्मत अच्छी थी ग्लिच की वजह से उनको सेल में 50,000 का भी मिल गया था वो, और डिलीवर भी हुआ है कुछ लोगों को, जैसे हमारे टेक्निकल सहज भाई साहब, बहुत किस्मत वाले हो। एंड इसी प्रीडेटर का i7 वाला वेरिएंट भी हमारे को under 1 लाख मिला था हमारे को इस वाली सेल में। तो भाई बिल्कुल सिंपल कर देता हूं मैं आपके लिए। यहाँ पे प्रोसेसर के मामले में प्रीडेटर नियो बेटर है, चाहे वो i5 वाला हो चाहे वो i7 वाला हो। जीपीयू के मामले में भी प्रीडेटर नियो बेटर है, बैटरी के मामले में भी वही बेटर है, थर्मल्स के मामले में भी वही बेटर है। और यहाँ पे अगर डिस्प्ले की बात करते हैं तो प्रैक्टिकल ग्राउंड्स पे एसर प्रीडेटर की डिस्प्ले बेटर है, लेकिन इसके अंदर हमारे को थोड़े सर्टिफिकेशन एक्स्ट्रा मिल जाते हैं, जैसे जी-सिंक का सपोर्ट हो गया, डॉल्बी विजन HDR वगैरह, तो उस मामले में थोड़ी बेटर हो जाती है। एंड अगर दोनों को साइड बाय साइड रख के मैं कंक्लूड करूं तो Acer Predator Helios Neo 16 ज्यादा बेटर ऑप्शन है इसके कंपैरिजन में। थोड़े से एक्स्ट्रा पैसे डाल के बिल्ड क्वालिटी के मामले में दोनों सेम है, लेकिन अगर आपको RGB के तड़के चाहिए तो आप strix के लिए जा सकते हो, वो आपकी पर्सनल प्रेफरेंस हो सकती है। मेरी नजर में प्रीडेटर नियो ज्यादा वैल्यू फॉर मनी है। तो भाई ये था मेरी तरफ से पूरा review Asus ROG Strix G16 2023 with i5 13450HX and RTX 3050 6GB वाला। एंड मेरे हिसाब से जिस प्राइस पॉइंट पे उन्होंने लॉन्च किया ना, जैसी laptop की लुक्स है, laptop की जैसी डिस्प्ले है, performance जिस टाइप की देखे गया, या फिर जो थर्मल्स वगैरह भी हो गए, बिल्कुल value for money Strix G16 मैं कह सकता हूँ। Value for money Strix G16 बोल रहा हूँ, क्योंकि Asus के laptop ज्यादातर हायर साइड होते हैं प्राइसिंग में, उसके हिसाब से जो ये चीजें ऑफर करता है वो एकदम बढ़िया है। लाइक RGB के नशे आपको इसके अंदर मिल जाएंगे, ROG की जो तगड़ी लुक्स है वो आपको इसके अंदर मिल जाएंगी। बाकी दूसरे laptop से मैंने आपको कंपेयर करके बताई दिया ये कहां स्टैंड करता है, वो laptop कहां है, कौन सा ज्यादा वैल्यू फॉर मनी है। मेरा जो स्टेटमेंट था वो ROG Strix को लेकर था अभी कंक्लूजन वाला। एंड अभी दिवाली के आसपास भी सेल आएगी, हो सकता है इसका प्राइस डाउन हो जाए या इसके ऊपर कोई बढ़िया कार्ड ऑफर मिल जाए, तो आप इसको 80-85,000 में भी ग्रैब कर सकते हो। ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनको ROG Strix लेना, भाई लाइटें चाहिए, अट्रैक्टिव gaming laptop वाली लुक चाहिए। 40-50 वाली performance तो ऑब्वियसली आपको इससे नहीं मिलेगी, लेकिन इसका CPU powerful है, डिस्प्ले अच्छी है और बाकी सारी चीजें मैं आपको बता चुका हूं। बाकी आपके क्या थॉट्स हैं इस laptop के बारे में वो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना। पसंद आई वीडियो तो लाइक मार देना, इतनी मेहनत रिसर्च वगैरह लगती है, इतना बोलना पड़ता है वीडियो में, उसके लिए सब्सक्राइब करना, बेल आइकन पर ऑल जरूर दबाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए बाय।